अगर हम आपको घास खाने को कहेंगे तो आप भी सोचेंगे कि हम भला ये क्या कह रहे हैं, लेकिन हम किसी ऐसी वैसी घास की बात नहीं कर रहे, बल्कि बात हो रही है दुर्वा यानी दूब की घास की। दूब की घास को हिंदू धर्म में पूजा में प्रयोग किया जाता है। खासतौर से गणेश जी के पूजन में इसे चढ़ाया जाता है, लेकिन पूजन में इसका महत्व यूं ही नहीं है। इसके स्वास्थ्य के लिए तमाम लाभ है, तभी इसे पूजा में भी प्रयोग किया जाता है। तो चलिए बात करते हैं इसके फायदों की।
दूर्वा घास, जिसको हम लोग हिंदी में दुब्बी घास ही बोलते हैं या दूब घास ही बोलते हैं, ऐसे इसका संस्कृत नेम है दूर्वा घास। देखिए, हमारे यहाँ दो तरह का घास पाया जाता है, एक गाजर घास होता है, एक आपका दुब्बी घास होता है। तो गाजर घास जो होता है वो पीला रंग का होता है, लंबा लंबा होता है, जिसका जड़ जो है वो काफ़ी डीप जाता है ये आपका ज़मीन के अंदर। दूसरा दुब्बी घास जो है वो फैलता है। तो ये हमारे यहाँ हिंदू धर्म में दुर्वा घास को बहुत पवित्र माना गया है। गणेश जी का पूजा में इसका लोग यूज़ करते हैं और हर तरह का कोई खुशी मतलब कोई पूजा में इसका यूज़ ज़रूर होता है। देखिए, ये हमारा दुर्वा घास है। इसका इसका पहचान ये है कि ये आपका ग्राउंड लेवल पे पूरा फैला हुआ होता है। इसका जो जड़ है ये फैलता है, ज़मीन पे बहुत कम जाता है, लेकिन ये पूरा फैला हुआ रहता है। ये हमारा दुर्वा घास का पहचान है। इसका जो तासीर है वो काफ़ी ठंड होती है और इसको अगर आप इसका टेस्ट करते हैं तो ये टेस्ट में कसाय और मधुर दोनों पाया जाता है। ये एक्चुअली ठंड होने के कारण इसका जो है ना आपका ता ये जो है कफ पित्त को शमन करता है। तो इसमें इसके इसका हम लोग यूज दो तरह से करते हैं, या इसका जो है ना हम लोग जो भी यूज़ करते हैं तो पूरा पंचांग यूज़ करते हैं। इसका यूज़ करने का जैसे आपका ये दो तरह का यूज होता है, एक तो होता है इंटरनल यूज और दूसरा लोग दो प्रकार से यूज़ कर सकते हैं। एक तो शरीर के बाहरी भाग में इसका यूज होता है, दूसरा हम लोग इंटरनल यूज करते हैं। तो बाह्य योग में इसका बहुत सारा ये है, जैसे मान लीजिए आपको हेमोरॉइड्स है, फिस्चुला है, पाइल्स है, उसमें हम लोग दुर्वा घास का यूज़ करते हैं। उससे क्या है कि आपका जो रक्त स्राव होता है ना वो आपका कम होना शुरू हो जाता है। किसी तरह का घाव है और इस, इसका दुर्वा घाव घास का हम लोग इसका पेस्ट बना के लगा लें तो घाव भी सूखने में एंटीबायोटिक का काम करता है, घाव भी जल्दी सूखता है। इससे नाशक भी है ये। प्रसव के बाद लेडीज़ों में जो तलवा में जलन वगैरह होता है उसमें इसको यूज़ कर सकते हैं, वो उस गर्मी को शांत करता है। पित्त दोष है ये, किसी भी तरह सर दर्द हो, माइग्रेन हो, साइनस हो, इसका अगर हम लोग लेप लगा कर सर में लगा लें तो इमीडिएट इसका रिजल्ट मिलता है।
क्या आप जानते हैं कि आयुर्वेद के अनुसार ये औषधीय गुणों से भरपूर होती है। इसे एक जादुई हर्ब माना जाता है। जी हाँ, इसे आयुर्वेद में बहुत लाभकारी माना जाता है और इससे कई तरह के रोग भी दूर होते हैं। इससे सेहत को क्या लाभ मिल सकते हैं और इसे इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है, इस बारे में एक्सपर्ट से जानते हैं।
ये आँखों में जलन वगैरह हो तो इसका शरबत बना के पिए हम लोग, उसमें इलायची वगैरह डाल दीजिए तो आँखों का जलन भी सही होता है। ये टाइम आ रहा है तो लोगों को धूप में निकलना मजबूरी है, तो अगर वो आने के बाद अगर नाक से ब्लीडिंग होता है या ऐसे भी कभी चोट लेने के बाद है तो अगर इसका पेस्ट बना के दो दो बूंद नाक में डाल दिया जाए अगर, तो इमीडिएट आपका जो नाक से ब्लीडिंग होता है वो आपका सही हो जाएगा। एंटी एलर्जिक भी है, शीत पित्त जिसको बोलते हैं कि पूरे बदन में खुजली होना, इस टाइप का जो सिम्टम मिलता है, अगर इस टाइप हम लोग लेप लगा लें चटनी बनाकर या इसका शरबत बना के सुबह शाम पिएँ तो ये आपका पित्त के लिए भी पित्तनाशक तो है ही, ये आप कुछ कैसे करते हैं। तो इंटरनल यूज़ में आपका खासकर जो लूज मोशन होता है, लूज मोशन में भी अगर इस टाइप लोग शरबत बना के पी लें तो वो लूज मोशन को कम करता है। बार बार प्यास लगना उसको भी ये करते हैं तो आपका ये होता है, लोगों को ओल्ड एज में हिकअप की प्रॉब्लम होती है, हिचकी आती है, उसमें भी अगर इसका शरबत पिए तो इमीडिएट काम करता है। आपका किसी तरह का मिचली हो रहा है, उल्टी हो, उसमें भी अगर हम लोग इसका शरबत बना के पिए तो उसमें भी आपको उल्टी में अच्छा रिजल्ट है। लोगों को यूटीआई के प्रॉब्लम आप देखे होंगे ओल्ड एज में ज़्यादा होता है, या बच्चों में यूरिन इन्फेक्शन होता है, यूरिन के रास्ते में जलन होता है, तो उसमें भी अगर इसका लेप लगाए हम लोग और अगर उसका एक कप अगर मतलब फिफ्टी एम एल से हंड्रेड एम एल में अगर इसका शरबत बना के पिएँ तो आपका किसी भी तरह का यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन है वो जल्दी ठीक होता है। ये लेखों की रोशनी को बढ़ाता है। ये अगर हम लोग इसीलिए बोलते हैं मॉर्निंग आवर में घास पे चलना, तो उसमें दुर्वा घास आपको कॉमन है, हर फील्ड में आपको मिल जाएगा। तो अगर इसका ओस अगर आपको तलवा में इसका ये होता है तो उसमें आपका आँखों की रोशनी बढ़ती है।
local18 बोकारो से कैलाश कुमार की रिपोर्ट। इस वीडियो में दी गई जानकारी डॉक्टर के अनुसार है। local18 इसकी पुष्टि नहीं करता है।